Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज की इस वीडियो में हम लोग addition and subtraction of vectors के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे हम लोग इसके फुल कॉन्सेप्ट को स्टेप बाय स्टेप नोट्स के साथ में, प्रॉपर्टीज के साथ में, क्वेश्चन के साथ में समझने वाले हैं। सबसे पहले जानते हैं इसके बेसिक चीज़ों को जिससे हमें addition और सब्ट्रैक्शन समझ में आया। जैसा कि हम लोग जानते हैं vector क्वांटिटी ऐसी क्वांटिटी होती है जिसमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है। मैग्नीट्यूड का क्या मतलब है, यहाँ पे आप एक vector को देख सकते हैं इस तरीके से, जो इस vector का लेंथ होगा उसको हम कहेंगे मैग्नीट्यूड, और जो इस vector का डायरेक्शन होगा यानी कि जो एरो होगा उसको हम क्या कहेंगे कि डायरेक्शन ऑफ the vector. तो यहाँ पे मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन को हम समझ चुके हैं। अब कोई भी vector होगा तो उस, उसका कुछ ना कुछ स्टार्टिंग पॉइंट होगा। यहाँ से मान लेते हैं जैसे ये शुरू हो रहा है vector, तो उसको हम क्या कहेंगे स्टार्टिंग पॉइंट, और जहाँ पे ये vector खत्म होता है, जहाँ पे एरो लगा होता है, उसको हम कहते हैं एंड पॉइंट। तो any vector has a starting point, उसको हम स्टार्टिंग पॉइंट कहते हैं या फिर कहते हैं tail of the vector. क्या कहते हैं, tail of the vector. और जहाँ पे vector खत्म होता है, जहाँ पे vector खत्म होता है उसको हम कहते हैं vector हेड या हेड ऑफ the vector. तो ये हेड हो गया और ये tail हो गया। स्टार्टिंग पॉइंट को हम लोग क्या कहते हैं, tail कहते हैं, और एंड पॉइंट को हम लोग क्या कहते हैं, हेड कहते हैं। ये चीज़ें आप ध्यान से समझिए। अब यहाँ पे एरो जो है वो किस चीज़ को बता रहा है, तो एरो हमारा बता रहा है डायरेक्शन ऑफ the vector को। The arrow signifies the direction of the vector. तो इतनी चीज़ें हम समझ चुके हैं, और चीज़ें समझते हैं ताकि addition subtraction समझ में आ जाए। अब यहाँ पे अगर कोई vector हम ले रहे हैं प्लस we, जो कि शुरू हो रहा है ए से बी की तरफ, देखिए यहाँ पे डायरेक्शन ऑफ the point क्या है, ए से बी की तरफ। स्टार्टिंग पॉइंट मैंने बताया था, इस tail को क्या कहते हैं, स्टार्टिंग पॉइंट। तो कोई vector हम प्लस we ले रहे हैं ए से बी की तरफ, और हम कोई vector माइनस we ले रहे हैं तो माइनस we ले रहे हैं तो क्या होगा, ये अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा, बी से ए की तरफ। कहाँ जाएगा, बी से ए की तरफ। कोई vector प्लस we लिया है तो वो ए से बी की तरफ जा रहा है, तो नेगेटिव we किसकी तरफ जाएगा, बी से ए की तरफ। यहाँ पे क्या हो रहा है, डायरेक्शन चेंज हो रहा है, मैग्नीट्यूड सेम है। मान लेते हैं इस vector की लेंथ 5 मीटर है तो इस vector की लेंथ भी 5 मीटर ही होगी। केवल डायरेक्शन चेंज होने से vector में क्या आ जाता है, नेगेटिव साइन आ जाता है। तो both plus V and minus V have the same magnitude but they are in opposite direction. तो इसको अब याद रखिएगा, अगर हम vector का डायरेक्शन अपोजिट कर देते हैं तो नेगेटिव आ जाता है। अब यहाँ पे triangle law of vector addition समझेंगे। आपको सबसे पहले जानना होगा vector को ऐड क्यों करते हैं। कई सारी, देखिए मान लेते हैं जैसे ये हमारे पास एक टेबल है, इस टेबल पे इस तरफ से भी फोर्स लग रहा है, इस तरफ से कोई धक्का दे रहा है टेबल को, इस तरफ से कोई धक्का दे रहा है, इस तरफ से कोई धक्का दे रहा है, कोई इस तरफ से धक्का दे रहा है। इस पे बहुत तरीके तरीके से फोर्स लग रहा है इस टेबल पे। तो इस टेबल का टोटल फोर्स क्या होगा? अब देखिए कई डायरेक्शन से लग रहा है तो यानी vector है, तो इनका टोटल फोर्स क्या होगा? तो टोटल फोर्स निकालना है तो मतलब vector को क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। हम vector को अलग नियम से ऐड करते हैं, उसको स्केलर के नियम से नहीं ऐड कर सकते हैं। जैसे कि five plus three plus four इस तरीके से नहीं ऐड कर सकते, इसको हमें vector के नियम से ऐड करना पड़ेगा क्योंकि इसमें डायरेक्शन भी होता है।
तो इसीलिए हम vector को ऐड करते हैं, क्योंकि हमें ज़रूरत पड़ती है, हमारे डेली लाइफ में बहुत सारे फिजिकल फिनोमिना होते हैं जिसपे बहुत सारे vector एक्ट करते हैं, तो इसीलिए हमें vector को ऐड करना पड़ता है। और उसमें से सबसे सिंपल सा हमारा triangle law of vector addition, जिनमें हम दो vector को ऐड करते हैं आसानी से। कैसे ऐड करते हैं देखिए, हमने एक vector लिया है ए बी और एक vector लिया है बी सी, इन दोनों को ऐड करना है। तो ए बी का मतलब क्या है, ए से बी की तरफ, तो ए से बी की तरफ ये हमने बना दिया। और बी सी को हम इस तरीके से ऐड करेंगे, बी से सी की तरफ ऐसे हम ऐड करेंगे। अब आपका क्वेश्चन ये उठना होगा कि आप यहाँ पे ही क्यों ऐड कर रहे हैं, जैसे ए बी एक vector है तो बी सी को आप बी पे ही क्यों जोड़ रहे हैं, क्योंकि यार नाम से ही क्लियर है, क्योंकि ए से बी पे जब खत्म होगा पहला vector तो दूसरा vector कहाँ से चालू होगा, बी से सी की तरफ चालू होगा। तो इसीलिए हम बी से इसका चालू करेंगे। स्टार्टिंग पॉइंट दूसरे vector का क्या होगा, बी होगा। पहले vector का एंड पॉइंट क्या होगा, बी। देखिए स्टार्टिंग पॉइंट ए है, एंड पॉइंट पहले vector का क्या है, बी है। दूसरे vector का स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ से होगा, बी से ही तो होगा, क्योंकि नाम है बी, तो बी से सी की तरफ। क्लियर है। तो इस तरीके से दो vector ऐड होके यहाँ पे पहुंच गया, यहाँ से चला यहाँ पे रुका, फिर यहाँ से चला यहाँ पे रुका सी पे। तो आप vector के नियम से इस तरीके से इसका रिजल्टेंट निकाल सकते हैं। तो इसका रिजल्टेंट क्या होगा, ए सी। ए सी क्या हो जाएगा, इसका रिजल्टेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा कुल मिला के क्या आ जाएगा, हमारा आ जाएगा ए बी पहला vector है, दूसरा vector है बी सी, ये दोनों vector जोड़ने पे हमारा क्या आ गया, ए सी आ गया। इस तरीके से हम लोग ऐड करते हैं। अब यहाँ पे और चीज़ें इनके बारे में समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पे adding and subtracting vector graphically is done by using the triangle law. हम ऐड या सब्ट्रैक्ट किस हेल्प से करते हैं, triangle लॉ के हेल्प से। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमने ऐड किया है ए बी को बी सी में, तो हमें क्या मिला है, ए सी। तो सेकंड, अब यहाँ पे देखिए ए बी को हमने बी सी में ऐड किया तो हमें क्या मिला है, ए सी मिला है। तो आप देखिए यहाँ से ए से बी पे शुरू हुआ है, बी से सी पे खत्म हुआ है, तो क्या मिलेगा, ए से सी ही तो मिलेगा। देखिए एक रास्ता है, मान लेते हैं एक रास्ता है, ए से बी पे जा रहा है, बी से सी पे जा रहा है। कहाँ से जा रहा है, आखिरकार ए से सी पे ही तो पहुंच रहा है। तो इसका रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, ए सी हो जाएगा। चाहे आप ए से बी पे जाइए, बी से सी पे जाइए, पहुंच रहे हैं सी पे, चाहे आप ए से सी पे जाइए डायरेक्ट तो बी सी पे पहुंच रहे हैं। तो इस तरीके से vector का addition होता है। अब यहाँ पे देखिए adding A B to B C gives A C. A B से बी सी पे हमें क्या मिल रहा है, ए सी मिल रहा है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, सेकंड vector कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, जहाँ पे पहला vector खत्म हो रहा है। सेकंड vector कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, जहाँ पे पहला vector खत्म हो रहा है। नाम से भी क्लियर है क्योंकि इसमें भी बी है, इसमें भी बी है, इसलिए तो A B plus B C is equal to A C. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, resultant vector जो है, resultant vector हमारा जो है वो क्या, क्या है, ए सी है, क्योंकि ए बी और बी सी को जोड़ा तो ए सी आया। अब resultant vector को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें क्या है कि हमारा ए आ रहा है, पहले vector का tail आ रहा है। क्या आ रहा है, पहले vector का tail आ रहा है और दूसरे vector का हेड आ रहा है। हेड मतलब ये लास्ट वाला पॉइंट, तो पहले vector का tail और दूसरे vector का हेड। तो इसी तरीके से आपका हमेशा आएगा, जब भी आप ऐड करेंगे दो vector को तो पहले vector का क्या आएगा, tail आएगा, दूसरे vector का हेड आएगा। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल हम ले रहे हैं यहाँ पे ओपी कोई vector ले रहे हैं और कोई एक vector ले रहे हैं ओ सी।
ये हम ले रहे हैं ओ पी और यहाँ पे पी सी होगा, क्या होगा? पी सी, क्योंकि ओ से पी पे गया फिर पी से सी पे गया, ये होगा। तो इसका क्या होगा आंसर आप बताइए। एक vector है ओ पी और एक vector है पी सी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ओ सी। क्या हो जाएगा? O C. O P plus P C को ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा? ओ सी। इसी से आप समझ सकते हैं इस तरीके से। अब vector को ऐड करना तो हम जान गए कि भाई यहाँ पे इसका हेड, इसका हेड जो इसका हेड है और इसका हेड है, यहाँ पे इसका हेड है, तो इनका रिजल्टेंट क्या आ गया? ये आ गया। अब हम vector का सब्ट्रैक्शन समझेंगे। तो देखिए सब्ट्रैक्शन में क्या होता है, हम क्या करते हैं, नेगेटिव कर देते हैं vector को। Vector को क्या कर देते हैं, नेगेटिव। आप जानते हैं vector को उल्टा कर देते हैं तो क्या आ जाता है, नेगेटिव आ जाता है। तो vector को हम सब्ट्रैक्ट करने का मतलब क्या है, हम vector को घुमा देते हैं, उल्टा कर देते हैं vector को। तो यहाँ पे आप देखिए जैसे ए बी हमने लिया है और हम ए से बी पे गए, फिर हम क्या कर रहे हैं, सी से बी पे आ रहे हैं, उल्टा कर दिया जिसको देखिए सी से बी पे आ रहे हैं, उल्टा कर दिया यानी नेगेटिव कर दिया। यहाँ पे हमने क्या कर दिया, नेगेटिव कर दिया, सी बी कर दिया। यहाँ पे क्या था, बी सी था, और यहाँ पे क्या हो गया, सी बी हो गया, क्योंकि सी, सी से शुरू हो रहा है, बी पे ख़त्म हो रहा है। तो ए से बी पे गए और सी से बी पे आए। तो इसका कैसे निकाल रहे हैं, इसको हमने अपोजिट कर दिया, तो इसको निकाल लेते हैं। चलिए मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ। जैसे ये हमारा इक्वेशन वन है, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे माइनस कर रहे हैं बी सी को। किसको माइनस कर रहे हैं, बी सी को दोनों तरफ। तो A B plus B C हमने लिख दिया है, इससे हम समझ जाएंगे कैसे होता है subtraction. A B plus B C minus B C हम कर रहे हैं, माइनस नहीं बल्कि हम प्लस माइनस बी सी कर रहे हैं और ऐड कर रहे हैं माइनस बी सी को। ऐड कर रहे हैं, किसको ऐड कर रहे हैं, माइनस बी सी को। सी बी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, माइनस बी सी लिख सकते हैं। ये देखिए इसको आप इधर लिखेंगे तो माइनस बी सी हो जाएगा। जैसे यहाँ पे देखिए ए बी प्लस बी था तो बी ए क्या हो जाएगा, माइनस बी हो जाएगा। क्लियर? तो यहाँ पे भी यही हो जाएगा, A B plus B C plus minus B C is equal to इधर क्या हो जाएगा आपका A C plus minus B C. यहाँ पे हम दोनों साइड में माइनस बी सी क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं। तो अब क्या हो जाएगा, ए बी और प्लस बी सी और माइनस बी सी हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारा इस तरफ क्या बचेगा, ए बी ही बचेगा, और A C plus minus B C, और माइनस बी सी को हम क्या लिख सकते हैं, सी बी लिख सकते हैं। Vector में ये होता है कि जैसे अगर माइनस बी सी लिखा है तो अगर इसको प्लस बनाना चाहते हैं तो इसको सी बी लिख दीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं, तो इसको आप याद रखिएगा ये चीज़। तो A B is equal to क्या आ गया, ए सी प्लस सी बी। अब इसको वेरीफाई करते हैं एक बार, क्या ये चीज़ आना चाहिए। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे आप देखिए A B is equal to क्या आया है, ए सी प्लस सी बी। तो ए सी प्लस सी बी को देखिए, ये देखिए ए से सी पे गए और सी से बी पे आए, तो दिख भी रहा है कि ए से सी पे गए हैं फिर सी से बी पे आए हैं, तो इन दोनों का रिजल्टेंट क्या है, ए बी आ गया। समझ में आया? इसको एक नज़रिए से और समझिए, ए से सी पे गए फिर सी से बी पे आए। एरो को देखिए, एरो के हिसाब से ही हम जाते हैं, ए से सी पे गए, सी से बी पे आए, तो इन दोनों तो आखिर में कहाँ पहुँच रहे हैं, बी पे ही तो पहुँच रहे हैं। और ए, हम इतना लंबा रास्ता लेके जा रहे हैं तो इसका रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, ए से बी पे ही तो जा रहे हैं, तो ए बी हमारा क्या हो जाएगा, रिजल्टेंट हो जाएगा एक तरीके से। तो ये इस तरीके से सब्ट्रैक्शन का मतलब क्या होता है कि हम क्या करते हैं, निगेटिव vector को ऐड कर देते हैं। सब्ट्रैक्शन का मतलब निगेटिव vector को ऐड करना ही क्या कहलाता है, सब्ट्रैक्शन कहलाता है, मतलब अपोजिट कर देते हैं vector को। तो इस तरीके से हम लोग समझ सकते हैं। आप इसको इधर ले आइए तो निगेटिव भी आ जाएगा, A B minus A C is equal to C B हो जाएगा। लिख सकते हैं, कई तरीके हैं लिखने के। अब यहाँ पे क्वेश्चन करते हैं ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए। जैसे यहाँ पे हमने एक triangle लिया है A B C, A B C मतलब ए से बी पे गया है, बी से सी पे गया है, तो इसका रिजल्टेंट जो आया है वो हमारा ए सी आया है। तो इसमें से कह रहा है कि कौन सा नहीं ट्रू है, ये सारे हमें ए से डी तक ऑप्शन दिए हैं, कौन सा नहीं सही है ये आपको बताना है। तो हम जानते हैं कि vector में ऐड करना है यहाँ पे, क्योंकि ऐड ही तो होगा। ए से बी पे गया, बी से सी पे गया, तो A B plus B C is equal to क्या होगा, ए सी होगा, हमें पता है। तो we know that A B plus B C क्या होगा, A B plus B C क्या होगा, ए सी होगा, ठीक है। इसको इक्वेशन वन कह दिया। हम सारे ऑप्शन को देखेंगे कौन सा ट्रू नहीं है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं A B plus B C और ए सी को हम क्या लिख सकते हैं, नेगेटिव ऑफ सी ए। आपको पता है कि अगर इसको लेटर को इधर उधर करते हैं तो क्या हो जाता है, नेगेटिव ऑफ सी ए हो जाएगा। तो A B plus B C is equal to क्या हो गया, माइनस सी ए। अब माइनस सी ए को इक्वल के इधर तरफ लाएंगे तो A B plus B C क्या हो जाएगा, plus C A is equal to zero. ये हमारा इक्वेशन टू जो है वो हमारे ऑप्शन ए को दिखाता है। तो ऑप्शन ए जो है वो हमारा ट्रू है। पूछ क्या रहा है कि कौन सा ट्रू नहीं है, तो ऑप्शन ए तो हमारा ट्रू हो चुका है, यहाँ पे मैंने लिख भी दिया ये ऑप्शन ए ट्रू है। अब हम लोग देखते हैं और चीज़ें। फ्रॉम वन, इक्वेशन वन है हमारा जो मतलब रिजल्टेंट जो होता है A B plus B C is equal to क्या होता है, ए सी, यही तो होता है। अब इसको हम क्या कैसे लिख सकते हैं, A B plus B C, A C को उधर ले आइए, minus A C is equal to zero. अब ये हमारा देखिए इस ये क्या है, ऑप्शन बी है, तो ऑप्शन बी भी ट्रू हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, क्योंकि इसी के हिसाब से ये आया है, हम अपने मन से नहीं कर रहे हैं, हम इसी फॉर्मूले से ही लिख रहे हैं। तो ये भी हम समझ चुके हैं। अब, अब फ्रॉम इक्वेशन टू, इक्वेशन टू को देखिए क्या करते हैं हम लोग अब। तो देखिए ए बी को हम ए बी लिखेंगे, बी सी को क्या लिख सकते हैं, माइनस सी बी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, minus C B plus C A is equal to zero. तो ये देखिए ये कौन सा इक्वेशन है, ये इक्वेशन डी है, तो इक्वेशन डी भी हमारा ट्रू हो गया। तो कौन सा ट्रू नहीं होगा, हमारा सी नहीं ट्रू होगा, यानी कि सी हमारा आंसर हो जाएगा, आंसर सी हो जाएगा। अब सी क्यों नहीं ट्रू होगा इसको आप समझ लीजिए। देखिए हमारा सी में क्या है, ए बी है प्लस बी सी है और माइनस सी ए है इज इक्वल टू ज़ीरो। अब यहाँ पे देखिए ये हमारा सी ऑप्शन है, तो सी क्यों नहीं ट्रू है, क्योंकि हमारा ए ऑप्शन में है A B plus B C plus C A, तो यहाँ पे प्लस सी ए दिया है, यहाँ पे माइनस सी ए दिया है, तो प्लस सी ए वाला ही ट्रू होगा ना, क्योंकि फार्मूले से आया, माइनस सी ए कहाँ से आ सकता है, आप देखिए माइनस सी ए हमारा नहीं आ सकता, तो इसीलिए सी ऑप्शन जो है हमारा वो ट्रू नहीं होगा, तो हमारा सी आंसर हो जाएगा। क्लियर? तो ये क्वेश्चन भी हम समझ चुके हैं, इसमें हमें कई सारी चीज़ें पता चली हैं। अब हम लोग और चीज़ें समझते हैं vector addition से रिलेटेड। जैसे कि vector हमारा कोई ए बी है जिसको हमने ए नाम दे दिया है, और कोई बी सी है जिसको हमने बी vector नाम दे दिया गया है। आपको पता है दोनों का रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, ए प्लस बी हो जाएगा, या फिर आप A B plus B C लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये रिजल्टेंट हो जाएगा, resultant ए प्लस बी हो जाएगा।
अब रिजल्टेंट तो हमें पता चल गया है, तो रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड कितना होगा, मतलब मैग्नीट्यूड का मतलब लेंथ कितना होगा। तो लेंथ या मैग्नीट्यूड निकालने का तरीका भी हमें पता होना चाहिए, पूछ लेता है। तो रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, under root A square plus B square plus two A B cos theta. What is theta? Theta is the angle between A and B. A and B के बीच में जो एंगल है वो थीटा है। और ए और बी क्या चीज़ है? ए और बी आपका मैग्नीट्यूड है। क्या है? मैग्नीट्यूड, मतलब ए की लंबाई बी की लंबाई, ये चीज़ है ए और बी, ठीक है। तो ये इस तरीके से हम लोग रिजल्टेंट की लंबाई निकाल सकते हैं, मैग्नीट्यूड निकाल सकते हैं। ए मैग्नीट्यूड ऑफ vector है ए का, और बी जो है मैग्नीट्यूड ऑफ vector बी है। Theta is angle between vector A and B. इस तरीके से हम लोग निकाल सकते हैं। यहाँ पे आप कई तरीके के क्वेश्चन कर सकते हैं। जैसे मान लेते हैं आर हमारा थ्री है, आर हमारा थ्री है और बी, सॉरी यहाँ पे मैं लेता हूँ ए हमारा थ्री है, बी हम लोग ले लेते हैं फोर ले लेते हैं, चलिए ले लेते हैं ये चीज़। और यहाँ पे हम लोग थीटा इज इक्वल टू क्या ले लें, थीटा इज इक्वल टू चलिए ले लेते हैं नाइन्टी डिग्री। क्या ले लेते हैं, नाइन्टी डिग्री ले लेते हैं। तो अब देखते हैं रिजल्टेंट कितना आएगा। तो यहाँ पे मैं रिजल्टेंट आपको निकाल के दिखाता हूँ। यहाँ पे थ्री का स्क्वायर हो जाएगा प्लस फोर का स्क्वायर हो जाएगा plus two into three into four, और कॉस नाइन्टी की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो होती है। कॉस नाइन्टी की वैल्यू ज़ीरो होती है। तो यहाँ पे हो जाएगा थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, और ये हमारा ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव का क्या हो जाएगा फाइव। तो रिजल्टेंट हमारा कितना आ गया, फाइव आ गया। यानी ए से आप थ्री गए थे और बी से आप फोर गए थे, तो आपकी ये रिजल्टेंट जो कितनी आ गई है, फाइव आ गई है। कितनी आ गई है, फाइव। यानी ये शॉर्टकट है आपका, ये क्या है, शॉर्टकट है पहुंचने का। ए से सी जो पहुंचने का रास्ता है वो फाइव है, तो फाइव से जाइए ना, क्यों आप ऐसे लंबा रास्ता जा रहे हैं। तो ये भी आपको समझ में आया रिजल्टेंट। अब हम लोग एग्जाम्पल लेंगे vector addition के, कि vector addition कर रहे हैं तो आप फिजिक्स में कहाँ करते हैं भाई, इसको समझिए क्यों vector addition करते हैं। मैंने आपको फोर्स के एग्जाम्पल से समझाया था। देखिए जैसे मान लेते हैं कोई चार्ज है, उस पर बहुत सारे चार्ज आसपास घेरे हुए हैं, उसको बहुत सारे चार्ज, तो सारे चार्ज इस पर क्या एक्ट करेंगे, फोर्स एक्ट करेंगे। क्या एक्ट करेंगे, फोर्स। सारे चार्ज एक दूसरे को खींच रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, सबका फोर्स निकालेंगे। ए, ए, इसका एफ वन हो जाएगा, इसका एफ टू, इसका एफ थ्री, इसका F four, F five, F six, ऐसे होगा। तो टोटल फोर्स निकालेंगे, total force F one plus F two plus F three plus F four plus F five plus F six. इस तरीके से vector addition का ये एग्जाम्पल है। यहाँ पे vector addition का यूज़ होता है। और vector subtraction का यूज़ कहाँ पे होता है ये भी आप जान लीजिए। जैसे चेंज इन वेलोसिटी पे, वेलोसिटी आपको पता है जैसे बाइक चल रही है, ठीक है, तो बाइक कभी तेज़ चलती है, कभी धीमा चलती है, कभी तेज़ चलती है, कभी धीमा चलती है। तो वैसे ही अगर कोई बॉडी है वो इनिशियल वेलोसिटी वी आई से चल रहा था, फिर कुछ टाइम के बाद में वो वी एफ से चलने लगा, तो वेलोसिटी में चेंज है कितना आया, तो आ गया final velocity minus initial velocity, ये वेलोसिटी में चेंज आ गया, माइनस करेंगे, क्या करेंगे, माइनस करेंगे, तो ये सब्ट्रैक्शन का एग्जाम्पल हो गया, ठीक है।
अब properties of vector addition समझेंगे कि vector को आप ऐड तो कर रहे हैं लेकिन उसकी प्रॉपर्टी क्या है। Vector addition जो है वो कम्यूटेटिव है। आप ए को बी से ऐड करिए चाहे बी को ए से ऐड करिए, दोनों सेम है, कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। Vector addition associative है। अगर तीन vector हैं ए बी सी, तो आप बी और सी को पहले ऐड करके फिर ए में ऐड करिए, या ए और बी को पहले ऐड करके सी में ऐड करिए, रिजल्ट सेम आएगा, एसोसिएटिव भी होते हैं। Vector, कोई vector ए है तो उसको आप जीरो vector से ऐड करते हैं तो उसको आप जीरो प्लस ए भी लिख सकते हैं या फिर सिर्फ ए, ए लिख सकते हैं। अगर कोई vector ए है तो उसके आप अपोजिट से ऐड, उसको, अ, मतलब माइनस से ऐड करते हैं तो क्या आएगा, जीरो आ जाएगा, यानी ए प्लस माइनस ए कितना हो जाएगा, जीरो के बराबर हो जाएगा। ये प्रॉपर्टीज़ भी आपको एग्जाम में लिखनी होगी। ये सारी चीज़ें I hope आपको क्लियर होगी। इस वीडियो में इतना रखते हैं। वीडियो।